से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में। तो आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं पाकिस्तान सुपर लीग 2023 के चौथे मैच के बारे में, जो कि खेला जाने वाला है कराची किंग्स और इस्लामाबाद यूनाइटेड के बीच में शाम को सात बजकर तीस मिनट पर नेशनल स्टेडियम कराची पाकिस्तान में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी पूरी जानकारी देने वाला हूँ, इन डेप्थ एनालिसिस करके दूंगा, जिससे आपको आपके ड्रीम इलेवन की टीम बनाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प होने वाला है। ध्यान रखिएगा, आपको top batters, four over bowler और लास्ट में डेमो टीम भी मिलने वाली है। तो मेक श्योर की वीडियो को आप अंत तक देखें। अगर मैच की बात की है तो पिच की बात किया, ध्यान रखना अच्छा बैटिंग पिच होने वाला है नेशनल स्टेडियम कराची का पिच। और यहाँ पर चेज करने वाली टीम जो रहेगी उसको एडवांटेज रहने वाला है, क्योंकि रात में मैच होने वाला है, सेकंड इनिंग खासकर ड्यू गिरेगा इसके कारण। और यहाँ पर फास्ट बॉल जनरली ज़्यादा विकेट पाते हैं स्पिनर्स के मुकाबले। एवरेज फास्टिंग स्कोर की बात की है तो एक सौ साठ से एक सौ सत्तर बन सकता है, एक सौ अस्सी भी बन सकता है, इस बात का ध्यान रखना। हाई स्कोर मैच होने वाला है। और लास्ट टी ट्वेंटी मैच रिकॉर्ड की बात की है नेशनल स्टेडियम कराची में, तो पेशावर जामली और कराची किंग के बीच में हुआ था, जिसमें पेशावर जामली ने एक सौ निन्यानवे रन का स्कोर किया था पाँच विकेट के नुकसान पर बीस ओवर में, और कराची की टीम सिर्फ एक सौ सत्तानवे रन नहीं बना पाई थी पाँच विकेट के नुकसान पर बीस ओवर में। तो ध्यान रखना, जैसे कि मैंने बताया कि हाई स्कोरिंग मैच होने वाला है। और अगर वेन्यू रिकॉर्ड की बात की है तो इस ग्राउंड पर टोटल पचास टी ट्वेंटी के मैचेस खेले गए हैं। बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने अट्ठारह मैच में जीत दर्ज की है, बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने बत्तीस मैच में जीत दर्ज की है। जैसे कि मैंने बताया कि बैटिंग सेकंड करने वाली टीम को इस मैच में एडवांटेज रहने वाला है। अब हम अब हम लोग बात करेंगे कराची किंग्स की कार की, इनकी बात की है। एक मैच खेले इस सीजन जिसमें हार मिली है, यहाँ से ओपन करने वाले हैं मोस्ट वाली मैथ्यू वेड, उनके साथ ओपन करने शर्जील खान। मैथ्यू वेड की बात की है, टी ट्वेंटी में इनका दो सौ चौदह मैच में इकतालीस सौ पैंसठ रन छब्बीस स्कोर से। पीसीएल की बात की है, एक मैच खेले सिर्फ तेईस रन स्कोर किया है। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो डेड not bat सात, चालीस, उन्नीस और तेईस अप डाउन रहा इसका फॉर्म, ध्यान रखना। बीबीएल खेल करा रहा है, फिर इसने साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी लीग में भी खेला है, अप डाउन फॉर्म रहा है, लेकिन इंपॉर्टेंट भी रहने वाला मेरे हिसाब से बैटिंग पिच है, इसलिए शर्जील खान आएंगे उनके साथ। टी ट्वेंटी में इनके नाम एक सौ अड़तालीस मैच में पैंतीस चौरानवे रन है बीस की ओर से। और पीसीएल की बात की है, इनके नाम छियालीस मैच में एक हज़ार पचासी रन है तेईस की ओर से। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो बत्तीस, सात, पाँच, बारह और जीरो इतने अच्छे फॉर्म में नहीं चल रहे हैं, मेरे हिसाब से इतने इंपॉर्टेंट पिक नहीं रहेंगे इस मैच में। हैदर अली आएंगे टी ट्वेंटी में इनका नाम बासठ मैच में एक हज़ार तिरालीस रन है बीस की ओर से। पीसीएल की बात की है, अट्ठाईस मैच खेले पाँच सौ बत्तीस रन स्कोर किया तेईस की ओर से। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो उन्नीस, एक, छः, तीन और बारह ये भी खराब फॉर्म में चल रहे हैं, ये भी इतने अच्छे फॉर्म में नहीं चल रहे हैं, मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट पिक नहीं रहेंगे। शोएब मलिक आएंगे टी ट्वेंटी में इनका नाम एक सौ पच्चीस मैच में चौबीस सत्तासी रन इकतीस की ओर से अट्ठाईस विकेट निकाले हैं। राइट आर्म ऑफ बॉलिंग कर सकता है, लेकिन ध्यान रखना पीसीएल में सड़सठ मैच खेल चुका है जिसमें सिर्फ सात विकेट निकाले हैं, बॉलिंग कम कराने वाला है। और फॉर्म की बात की है तो सत्रह सौ अड़तीस रन स्कोर किया है चौंतीस करोड़ से, अच्छे फॉर्म से बल्लेबाजी करने वाला है मेरे हिसाब से। और ध्यान रखना इस बात का। रिसेंट फॉर्म की बात की है जीरो, छः, सात, इकतालीस, आठ और बावन थोड़े बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहा है, इंपॉर्टेंट भी रहेगा, ध्यान रखना। कौसम अकरम आएंगे टी ट्वेंटी में काम अड़तीस मैच में चार सौ अट्ठावन रन अट्ठारह की ओर से सत्रह विकेट निकाले हैं, ये भी राइट आर्म ऑफ बॉलिंग करता है। और पीसीएल की बात की है, पाँच मैच खेले एक सौ नौ रन स्कोर किया सत्ताईस की ओर से एक विकेट निकाले हैं, ध्यान रखना इसके बॉलिंग कराने के चांसेस कम रहने वाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है बत्तीस रन एक विकेट, नौ रन जीरो जीरो रन एक विकेट और सात रन। इमाद वसीम आएंगे टी ट्वेंटी में इनका दो सौ पचहत्तर मैच में छब्बीस सौ बीस रन है, उन्नीस की ओर से दो सौ उनतालीस रन निकाले हैं। स्लो लेफ्ट आर्म हाथों गेंदबाजी करता है। पीसीएल की बात की है पैंसठ मैच खेले हैं, छह सौ छियानवे रन स्कोर किया, बीस की ओर से इकतालीस रन निकाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है एक रन जीरो विकेट दो विकेट एक विकेट दो विकेट अस्सी not out zero wicket. ध्यान रखना नंबर छह पर बल्लेबाजी करने वाला है, उसके साथ में अपने पूरे के पूरे चार ओवर डालने वाला है और पिछले मैच में शानदार बल्लेबाजी किया था इसने और आपको गेंदबाजी से विकेट दे सकता है, तो इंपॉर्टेंट पिक रहेगा कुल मिलाकर मेरे हिसाब से। बेन कटिंग आएंगे टी ट्वेंटी में इनका दो सौ चार मैच में अट्ठाईस सौ तीन रन है, बाईस की ओर से एक सौ चौंतीस रन निकाले हैं। पीसीएल में इनका नाम दस मैच में दो छह रन है, उनतीस की ओर से दो विकेट निकाले हैं। ध्यान रखना है बॉलिंग कम कराने वाला है, हालांकि पिछले मैच में चार ओवर कराया था लेकिन इस मैच में मेरे हिसाब से थोड़ा बहुत बॉलिंग कम कराने वाला है, आपको दो से तीन ओवर करके देने वाला है, साथ में नीचे बल्लेबाजी कर रहे हैं तो इस बात का ध्यान रखना। रिसेंट फॉर्म की बात की है zero wicket zero wicket नौ रन जीरो विकेट एक विकेट नौ not out एक विकेट। एंड्रू टाई आएंगे टी ट्वेंटी में इनका नाम दो सौ बारह मैच में तीन सौ एक विकेट है। पीसीएल की बात की है एक मैच खेले एक विकेट निकाले हैं और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो लास्ट के पांच मैचों में एक एक विकेट मिला है। इमरान ताहिर आएंगे टी ट्वेंटी में इनका नाम तीन सौ साठ मैच में चार सौ पचपन विकेट है। पीसीएल में इनका नाम तैंतीस मैच में बयालीस विकेट है। रिसेंट फॉर्म की बात की है जीरो विकेट दो विकेट दस not out zero wicket दो विकेट और एक विकेट, थोड़े बहुत अच्छी गेंदबाजी कर रहा है, ध्यान रखना। मीर हमजा आएंगे टी ट्वेंटी में इनका अड़तालीस मैच में पैंतालीस विकेट है। लेफ्ट आर्म मीडियम बॉलिंग करते हैं। पीसीएल में इनका चार मैच खेले आठ विकेट निकाले हैं, अच्छी गेंदबाजी कराया है चार मैचों में, ध्यान रखना। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो इतना अच्छा नहीं है, पिछले पांच मैचों में से सिर्फ दो मैच में विकेट मिला है, एक एक विकेट। मोहम्मद आमिर आएंगे टी ट्वेंटी में इनका दो सत्ताईस मैच में दो सौ इकसठ रन है, दो सत्तर विकेट निकाले हैं। बीपीएल बांग्लादेश प्रीमियर लीग खेल करा रहा है, थोड़ा बहुत अच्छे फॉर्म में था तो ध्यान रखना। पीसीएल में इनका नाम सत्तावन मैच में छियालीस विकेट है, इतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है। और रिसेंट फॉर्म की बात किया है तो एक विकेट एक विकेट दो विकेट एक विकेट और जीरो विकेट, ध्यान रखना। बैटिंग पिच होने वाला है, इतना मदद नहीं मिलेगा, स्विंग इतना मिलेगा नहीं, तो इस बात का ध्यान रखना। स्टार्टिंग ओवर से हाथ डालने वाले हैं यम आमिर यम हमजा आई वसीम, डेथ ओवर डालेंगे I Tahir M Amir M Hamza B Cutting. Bench में बहुत सारे प्लेयर हैं, अगर कोई खेलता है स्टेट टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। लास्ट मिनट अपडेट्स में अगर यहाँ से टॉप प्लेयर्स की बात करें तो पिक कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन खास कर आप पिक कर सकते हैं, मेरे हिसाब से इस मैच में इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं। इधर से आप पिक कर सकते हैं मेरे हिसाब से शोएब मलिक को। उसके साथ साथ बात की है विकेट कीपिंग सेक्शन से मैथ्यू वेड को पिक करना है और उसके साथ साथ बात की है तो पिक कर सकते हैं मेरे हिसाब से इधर से ऑलराउंडर सेक्शन से इमाद वसीम को, बेन कटिंग को ट्राई कर सकते हैं। उसके साथ साथ बात की है तो उधर से आप ट्राई कर सकते हैं मेरे हिसाब से मीर हमजा को या फिर इंडो टाइम में से किसी को और इमरान ताहिर को भी ट्राई कर सकते हैं। तो, तो बात हो गई कराची किंग्स की। अब बात करते हैं दूसरी टीम यानी कि इस्लामाबाद यूनाइटेड की। इनकी बात की है यहाँ से ओपन करने वाले मोस्ट प्रॉब्ली एलेक्स हेल्स, उनके साथ ओपन करने वाले पाल स्टर्लिंग। एलेक्स हेल्स की बात की है टी ट्वेंटी में इनका नाम अस्सी मैच में इक्कीस सौ नौ रन है उनतीस की ओर से। पीसीएल में इनके नाम अट्ठाईस मैच खेले आठ सौ पंचानवे रन स्कोर किया सैंतीस की ओर से। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो चार एक छब्बीस तीन और एक। ध्यान रखना यूएई टी ट्वेंटी लीग खेल करा रहे हैं, इतने अच्छे फॉर्म में नहीं थे, पिछले के कई मैचों में फ्लॉप रहे हैं और हालांकि शुरुआत में अच्छा बल्लेबाजी किया था यूएई टी ट्वेंटी लीग में, तो इस बात का ध्यान रखना रिसेंट फॉर्म इनका इतना अच्छा नहीं है, लेकिन पीसीएल में रिकॉर्ड अच्छा है और ध्यान रखना बैटिंग पिच होने वाला है, तो मेरे हिसाब से थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। पाल स्टर्लिंग आएंगे टी ट्वेंटी में इनका नाम एक सौ चौंतीस मैच में पैंतीस सौ सत्रह रन है, चौबीस की ओर से बीस रन निकाले, ये भी राइट आर्म ओवर बॉलिंग कर सकता है, लेकिन बॉलिंग का चांसेस पीसीएल में इनके कम रहने वाले हैं क्योंकि पीसीएल के आठ मैच खेल चुका है जिसमें दो सत्तावन रन स्कोर किया बत्तीस की ओर से बॉलिंग नहीं कराया है। और रिसेंट फॉर्म की बात की है जीरो रन जीरो विकेट एक ओवर डालकर जीरो रन उनतालीस रन उन्नीस रन इक्कीस रन ज़रूर कर ध्यान रखना, पॉल स्टर्लिंग और एलेक्स हेल्स मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं इस मैच में, खासकर और अगर इस्लामाबाद यूनाइटेड टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो और भी इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि ये बैटिंग पिच है और बैटिंग पिच इन दोनों बल्लेबाजों को सूट करने वाला है। स्विंग विंग इतना मिलेगा नहीं मेरे हिसाब से। सोहेल मकसूद आएंगे टी ट्वेंटी में इनका एक सौ छियासठ मैच में बाईस सौ तिरालीस रन है, तेईस की ओर से। पीसीएल में इनके नाम उन्नीस मैच में पाँच सौ सड़सठ रन है, बत्तीस की ओर से। इसका भी स्टेट्स अच्छा है। अगर आपको एलेक्स हेल्स को ऊपर से पिक नहीं करना है तो इस्लामाबाद यूनाइटेड की तरफ से ही सोहेल मकसूद को ट्राई कर सकते हैं। इसको ड्रीम इलेवन की टीम में दस परसेंट से कम परसेंट लोगों ने सेलेक्ट किया हुआ है। अच्छा पिक होने वाला मेरे हिसाब से। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो बारह did not bat, एक इकसठ not out और आठ। शादाब खान आएंगे टी ट्वेंटी में इनका दो सौ पच्चीस मैच में दो हज़ार अट्ठासी रन है, अट्ठारह की ओर से दो सौ अट्ठावन विकेट निकाले हैं। राइट आर्म लेग बॉलिंग करता है। पीसीएल में इनके नाम चौवन मैच में सात सौ बासठ रन, उन्नीस की ओर से तिरसठ रन निकाले हैं। अच्छी गेंदबाजी करा रहा है और ध्यान रखना बल्लेबाजी भी नंबर चार पर बल्ले करेगा। रिसेंट फॉर्म की बात की है बाईस रन एक विकेट, चौदह रन दो विकेट, चौदह रन तीन विकेट और जीरो विकेट। अजाम खान आएंगे टी ट्वेंटी में इनका नाम सौ मैच में उन्नीस सौ बासठ रन है, तेईस की ओर से। पीसीएल में इनका नाम बीस मैच खेले हैं जिसमें तीन सौ छत्तीस रन स्कोर के सत्रह की ओर से। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो पंद्रह रन आउट चार एक तैंतीस बारह not out, थोड़े बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, इतने इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले नहीं है। नीचे बल्लेबाजी कर रहे हैं इसलिए मेरे हिसाब से आसिफ अली आएंगे टी ट्वेंटी में इनका नाम दो सौ उनसठ मैच में बयालीस सौ बीस रन है, बाईस की ओर से। पीसीएल में इनके नाम साठ मैच खेला है, नौ सौ तिरालीस रन स्कोर किया चौबीस की ओर से। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो डेढ़ not bat, डेढ़ not bat, आठ नौ और पाँच। ध्यान रखना इसके बॉलिंग कराने के चांसेस नहीं रहेंगे। साथ में ध्यान रखना है हार्ड हिटर बैटर है, अभी बीबीएल खेल कर आ रहा है, इतना अच्छा फॉर्म नहीं था, लेकिन हो सकता है पीसीएल में ये अच्छी बल्लेबाजी कर जाए क्योंकि हार्ड हिटर बैटर है और क्योंकि क्योंकि ये विकेट बैटिंग के लिए अच्छा है तो हो सकता है आसिफ अली के अच्छा पिक हो जाए। इसको आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। मुबासिर खान आएंगे टी ट्वेंटी में इनका नाम तेईस मैच में दो सौ उनतीस रन है, सत्रह की ओर से सात विकेट निकाले हैं। पीसीएल में इनका नाम सात मैच में छत्तीस रन है, बारह की ओर से एक विकेट निकाले हैं। ये भी राइट आर्म ऑफ बॉलिंग कर सकता है, लेकिन इसके अंदर कराने चांसेस कम रहने वाले हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है ग्यारह रन एक विकेट, सत्रह रन दो विकेट, उनतीस रन जीरो विकेट। ध्यान रखना अगर आता है तो दो ओवर आपको करके देने वाला है। साथ में नंबर सात पर बल्लेबाजी करेगा। फहीम अशरफ आएंगे टी ट्वेंटी में इनका नाम एक सौ चौवन मैच में ग्यारह सौ नवासी रन है, पंद्रह की ओर से एक सौ तिरपन विकेट निकाले हैं। पीसीएल में इनका नाम तिरालीस मैच में पचपन विकेट है और चार सौ दस रन भी स्कोर किया। हालांकि बल्लेबाजी करने का उसका मौका नहीं मिलने वाला है इस मैच में मेरे हिसाब से, लेकिन आपको गेंदबाजी से चार ओवर करके देने वाला है, तो इस बात का ध्यान रखना। और रिसेंट फॉर्म की बात की है नौ रन जीरो विकेट, छह not out एक विकेट, तीन रन एक विकेट, ग्यारह not out दो विकेट। मोहम्मद वसीम आएंगे पीसीएल में इनका नाम सत्रह मैच में बीस विकेट है, चौसठ रन भी स्कोर किया है, थोड़ी बहुत बल्लेबाजी कर लेता है। और रिसेंट फॉर्म की बात की है चार not out एक विकेट, चार not out zero wicket, एक विकेट और एक विकेट। हसन अली आएंगे टी ट्वेंटी में इनका एक सौ पचपन मैच में तीन सौ पचहत्तर रन है, एक सौ सत्तानवे विकेट निकाले हैं। पीसीएल में इनका नाम इकसठ मैच में एक सौ अट्ठासी रन अठहत्तर विकेट निकाले हैं। ये भी थोड़ी बहुत वैसे बल्लेबाजी कर लेता है। और रिसेंट फॉर्म की बात की है जीरो कट जीरो कट दो विकेट एक विकेट और दो विकेट। फजल हक फरूकी आएंगे टी ट्वेंटी में इनका नाम छब्बीस मैच में तीस विकेट है। रिसेंट फॉर्म की बात की है तीन विकेट एक विकेट एक विकेट जीरो विकेट और दो विकेट। स्टार्टिंग को ओवर से हाथ डालने वाले हैं या फरूकी एच अली या वसीम। डेथ को डालेंगे यस खान या अशरफ या फरूकी यम वसीम। बेंच में बहुत सारे प्लेयर हैं, अगर कोई खेलता है स्टेट गाम चल पर मिल जाएंगे। लास्ट मिनट अपडेट्स में आगे यहाँ से टॉप प्लेयर्स की बात करें तो पिक कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन खास कर पिक कर सकते हैं, मेरे सबसे इस मैच में इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं पॉल स्टर्लिंग। उसके साथ साथ बात किया अगर आपको एलेक्स हेल्स को पिक नहीं करना है तो जैसे उन्होंने बताया कि सोहेल मकसूद को पिक कर सकते हैं।
उसके साथ साथ बात किया तो इधर से पिक कर सकते हैं मेरे हिसाब से शादाब खान को, अजाम खान को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, आसिफ अली को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। उसके साथ साथ बात की है तो इधर से आप पिक कर सकते हैं मेरे हिसाब से ऑलराउंडर सेक्शन से फहीम अशरफ को और बॉलिंग सेक्शन से आप मोहम्मद वसीम या फिर फजल हक फारूकी में से को पिक कर सकते हैं। तो एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका कंप्लीट। अब बात करते हैं डेमो टीम की। डेमो टीम की बात करने से पहले बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को प्लीज एक लाइक कर दीजिएगा। ध्यान रखिएगा मैं आने वाले हर मैचेस कवर करने वाला हूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो आप देख सकें, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ही जरूरी है। अब बात करते हैं डेमो टीम की। तो डेमो टीम में मैंने विकेट कीपर सेक्शन से रखा है यम बेड को, बैटिंग सेक्शन से मैंने रखा है A Hales, S Malik, P पर स्टर्लिंग को, ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने रखा है I Wasim, S Khan, F Ashraf, B Cutting को और बॉलिंग सेक्शन से मैंने रखा है A tie, M Wasim, M Hamza को। कैप्टन में रहने वाले हैं यस खान, वाइस कैप्टन रहेंगे आई वसीम, लेकिन फाइनल टीम नहीं, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी टॉस और लाइनअप आउट होने के बाद। तो thank you भाइयों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल को ऑन करना मत भूलना, क्योंकि टेलीग्राम चैनल पर आपको फाइनल टीम मिलने वाली है। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको उस वीडियो को डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा और अगर आप कमेंट सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पर भी सबसे ऊपर टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। Thank you.